Bihar board से जितने भी परीक्षार्थी मैट्रिक की बोर्ड एग्जाम 2023 में उत्तीर्ण कर चुके हैं जिन्हें O F S के थ्रू class 11th में नामांकन लेना है, उसके साथ साथ जितने भी परीक्षार्थी इंटर की बोर्ड एग्जाम 2023 में उत्तीर्ण कर चुके हैं जिन्हें B A B S C B com part one में नए सत्र में नामांकन कराना है, तो आपके नामांकन की शुरुआत कब से होगा उसको लेकर कुछ अपडेट जारी किया गया, इन्हीं अपडेट को समझेंगे। और मार्कशीट वगैरह और प्रोविजनल जो सर्टिफिकेट है या C L C S L C वो कब से आपके स्कूल कॉलेज में मिलना शुरू हो जाएगा। तो यहाँ पे देखिए, सबसे पहले जो छात्र छात्राएं मैट्रिक की बोर्ड एग्जाम उत्तीर्ण कर चुके हैं, तो यहाँ पे जानकारी दिया जा रहा है कि इंटर एडमिशन को लेकर सभी स्कूल कॉलेज इंतजार कर रहे हैं, क्योंकि OFSS का जब तक पोर्टल ओपन नहीं होगा तब तक इंटरमीडिएट में दाखिला की शुरुआत नहीं होगा। और आगे की तरफ बताया जा रहा है कि मैट्रिक परीक्षा का परिणाम 30 मार्च को ही घोषित हो गया था, अभी तक OFSS through inter में नामांकन की शुरुआत नहीं हुआ है। आगे जानकारी दिया जा रहा है कि इसका मुख्य कारण है कि मैट्रिक परीक्षा का अंक पत्र बोर्ड की ओर से स्कूल को उपलब्ध नहीं कराया गया, इसी वजह से OFSS portal पर शुरू नहीं किया गया है अभी। क्योंकि वहां पे क्या होता है कि जो छात्र छात्राएं Bihar board से मैट्रिक की बोर्ड एग्जाम उत्तीर्ण किए हैं सीट वगैरह स्कूल में मिलने लगता है, तो उसके बाद आप, आप अप्लाई करेंगे तो सीधे आपको अपना roll number roll code submit करना होता है, आपका मार्क्स वगैरह नाम सभी जानकारी ऑटोमेटिक वहां से Bihar board के साइड से उसको उस पर फिलअप हो जाता है, आपको सभी आपको फिल करने की कोई भी ज़रूरत नहीं पड़ता। आप देखिए यहाँ पे आगे जानकारी दिया जा रहा है कि स्कूल कॉलेज को मिला यूजर आईडी, Bihar board ने इसकी सूचना सभी डीओ को भेजी, 2 मई तक डीओ से नया आईडी और पासवर्ड प्राप्त कर सकते हैं। अर्थात कि इंटर दाखिला यहाँ पे जानकारी दिया जा रहा है कि इंटर में नामांकन की तैयारी OFSS के थ्रू जो Bihar board class 11th में लेगा उसकी तैयारी वो शुरू कर चुका है। और पीछे आपका कॉलेज वाइज सीट जारी किया गया था कि किस कॉलेज में कितना सीट है ताकि आप अपने कॉलेज का चयन कर सके। उसके बाद यूजर आईडी और पासवर्ड हर एक विद्यालय का जारी कर दिया गया जिसे मई तक स्कूल कॉलेज प्राप्त कर सकते हैं। ये तैयारी बता रहा है कि बिहार विद्यालय परीक्षा समिति जल्द ही OFSS का पोर्टल ओपन करेगा और class 11th में नामांकन की प्रक्रिया की शुरुआत होगा। यहाँ पे देखिए आगे की तरफ जानकारी इसी में दिया गया है। Bihar board की माने तो मई के पहले या दूसरे सप्ताह से इंटर दाखिला के लिए ऑनलाइन आवेदन प्रक्रिया शुरू कर दिया जाएगा। छात्रों द्वारा ऑनलाइन आवेदन के साथ ही कॉलेज या स्कूल का विकल्प दिया जाएगा। अर्थात कि आपका इंटर का देखिए सीट वाइज कॉलेज में किस कॉलेज में कितना सीट है, कितना पे art science commerce vocational course agriculture में पढ़ाई होगा, ये सभी जो है आपका Bihar board पहले जारी कर चुका है। उसके बाद आगे यहाँ पे बताया जा रहा है कि आपका यूजर आईडी पासवर्ड भी हर कॉलेज को मिल चुका है। तो अब सीधे आपका पोर्टल ओपन होगा, आप ऑनलाइन आवेदन करेंगे। डेट तो अभी बोर्ड के यहाँ पे सूत्रों के हवाले से खबर आ रहा है कि मई के पहले या दूसरे सप्ताह से इंटर दाखिला में ऑनलाइन आवेदन की शुरुआत हो जाएगा। जितने भी छात्र छात्राएं मैट्रिक की बोर्ड एग्जाम उत्तीर्ण कर चुके हैं जिनको इंटर में नामांकन कराना है, तो अब आपके आवेदन की प्रक्रिया की शुरुआत जल्द ही होगा। हर जगह यही जानकारी दिया जा रहा है कि 2 मई तक school college user ID password प्राप्त कर लेंगे, उसके बाद इसका ओ का पोर्टल ओपन होगा और आप ऑनलाइन आवेदन कर पाएंगे। देखिए, अगर आपको कॉलेज वाइज सीट देखना है कि किस कॉलेज में कितना सीट पे नामांकन होगा art, science, commerce, vocational course में, तो इस पर मैं डिटेल वीडियो आपको बता चुका हूँ कैसे आप अपने मोबाइल फोन से अपना सीट देख सकते हैं। तो लिंक अभी भी एक्टिव है, काम कर रहा है। तो आपको क्या करना है कि इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा लिंक। अगर आपको इंटर में नामांकन लेना है ओ एफ एस के थ्रू, तो जाकर उस वीडियो को देखकर सीट देख लीजिएगा कि आपके जिला में किस कॉलेज में कितना सीट है और उसमें उस कॉलेज में किस संकाय का अर्थात कि आर्ट, साइंस, कॉमर्स, वोकेशनल, उसके बाद एग्रीकल्चर का सीट है कि नहीं है तो कितना है, ये पूरा सीट आ चुका है। आपको लिंक मिल जाएगा इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, वहां से जाकर आप देख सकते हैं। वहीं पे जितने भी छात्र छात्राएं इंटर की बोर्ड एग्जाम 2023 में उत्तीर्ण कर चुके हैं और जिन्हें Ba bsc bcom की पढ़ाई करना है बिहार के किसी भी यूनिवर्सिटी से, तो देखिए पीछे आपके लिए नामांकन के लिए पोर्टल ओपन किया गया था, जैसे पटना यूनिवर्सिटी का, पाटलिपुत्रा यूनिवर्सिटी का, Bihar University का, सभी पर रोक लग गया है क्योंकि अब 4 वर्षीय स्नातक कोर्स हो गया, उसी का सिलेबस सभी यूनिवर्सिटी तैयार कर रहे हैं। जब वो कम से कम 2 सेमेस्टर का, क्योंकि सेमेस्टर वाइज आपका Ba bsc bcom 4 साल चलेगा, 8 सेमेस्टर में आपको पढ़ाई करना होगा, तो उसका 2 सेमेस्टर का जब वो लोग सिलेबस तैयार कर लेंगे सभी यूनिवर्सिटी, तब आपके लिए नामांकन के लिए ऑनलाइन आवेदन की प्रक्रिया की शुरुआत होगा। अभी स्नातक में नामांकन नहीं होने जा रहा है। यहाँ पे देखिए हर जगह यही जानकारी दिया जा रहा है कि स्नातक नामांकन के लिए आवेदन पर अभी भी रोक। यहाँ पे देख लीजिए स्पष्ट रूप से लिखा गया है कि स्नातक नामांकन के लिए आवेदन पर अभी भी रोक, जब तक वो लोग सिलेबस नहीं तैयार कर लेते हैं, क्योंकि अब 4 वर्षीय स्नातक कोर्स हो गया है, तब तक आप उसके लिए ऑनलाइन आवेदन नहीं कर सकते हैं। Ba bsc bcom part 1 में नामांकन लेना है, उनको अभी इंतजार करने की आवश्यकता है। यहाँ पे स्पष्ट रूप से लिखा गया कि हर एक विश्वविद्यालय में अभी नामांकन पर रोक है स्नातक में, अभी पोर्टल ओपन नहीं किया जाएगा। हो सकता है इस मंथ के लास्ट वीक तक आपके लिए ऑनलाइन आवेदन की प्रक्रिया की शुरुआत कर दिया जाए। मार्कशीट की बात करें तो हर जगह यही जानकारी दिया जा रहा है कि अभी मार्कशीट स्कूल कॉलेज में नहीं आया है और कब तक आएगा इसका भी डेट भी Bihar board की तरफ से नहीं जारी किया गया है कि कब तक मार्कशीट आपके स्कूल कॉलेज में भेज दिया जाएगा। ठीक है, इस पूरे वीडियो की सारांश हम लोग समझने का प्रयास करें तो जितने भी विद्यार्थी मैट्रिक की बोर्ड एग्जाम उत्तीर्ण कर चुके हैं, जिन्हें इंटर में नामांकन लेना है ओ एफ एस एस के थ्रू class 11th में, तो आपके लिए ऑनलाइन आवेदन की प्रक्रिया मई के प्रथम सप्ताह में शुरू होने जा रहा है या द्वितीय सप्ताह तक किसी भी हाल में शुरू कर दिया जाएगा। हर जगह यही जानकारी दिया जा रहा है क्योंकि Bihar board आवेदन लेने से पूर्व जो जो तैयारी करता है, जैसे कॉलेज वाइज सीट जारी करना, स्कूल कॉलेज का यूजर आईडी पासवर्ड में बदलाव करना, वो सभी तैयारी कर चुका है। अब सीधे आपके नामांकन के लिए पोर्टल ओपन होगा और कॉलेज वाइज सीट आ चुका है। अगर आपको देखना है तो सीधे लिंक मिल जाएगा डिस्क्रिप्शन में, समझ रहे हैं, वहां से जाकर देख लीजिएगा कि कैसे आप अपने मोबाइल फोन से चेक करेंगे कि आपके किस जिला में किस किस विद्यालय में इस साल इंटरमीडिएट में नामांकन होगा और उस विद्यालय में किस संकाय का कितना सीट है। वहीं पर जितने छात्र छात्राएं Ba bsc bcom part 1 में नामांकन का इंतजार कर रहे हैं, तो यहाँ पे भी स्नातक में नामांकन के लिए आवेदन पर रोक है। यहाँ पे स्पष्ट रूप से जानकारी दिया जा रहा है कि जब तक आपका 4 वर्ष या स्नातक के 2 सेमेस्टर का सिलेबस हर एक यूनिवर्सिटी तैयार नहीं कर लेता है, तब तक आवेदन की प्रक्रिया की शुरुआत नहीं होगा। तो आज के अपडेट में बस इतना ही था। ऐसे जैसे ही कोई अगला अपडेट आएगा उसकी जानकारी हम आपको देंगे। तब तक के लिए आप सभी को बहुत बहुत धन्यवाद।